आप सुन रहे हैं सहकार रेडियो पर विचार यात्रा प्रगतिशिल विचारों की अंतहीन श्रेंखला सहकार रेडियो के शोताओं को पवन का नमस्कार साथियों विचारों की यात्रा में आज आप सुनेंगे सुमित सप्रा की एक कविता जो की वरतमान में देश में चल रहे एनरसी और सी एए के खिलाफ अंदोलनों के संदर्ख में बहुती प्रासंगी कविता है ये कविता सोचल मेडिया पर लोग खुब शेयर कर रहे है आप भी सुनिये ये कविता आज धर्म पूछोगे कलजाद पूछोगे कितने तरीकों से मिरी आवकाद पूछोगे मैं हर बार कह दूँगा यही वतन तो मेरा है घुमा फिरा के तुम भी तो वही बात पूछोगे सच थोड़े ही बदलेगा पूछने के सलीकों से थमा के कुरान या फिर जमा के लाद पूछोगे मेरी नियत को तुम कपड़ों से समझते हो लहू का रंग भी क्या अब मेरे हजरात पूछोगे मैं यही था 84 में, 93 में, 2002 में और 13 में किस किस ने बचाया मुझे उस राद पूछोगे तुम ही थे वो भीर जिसने मेरा घर जलाया था अब तुम ही मुझे से किस साय वारदात पूछोगे जबान जब भी कुलती है, जहर ही उगलती है और बिगड जाएंगे अगर तुम मेरे हालात पूछोगे पुर्खों की कब्रें, स्कूल की यादें, इश्क के वादे कुछ देखोगे सुनोगे या सिर्फ कागजात पूछोगे तो शुदाओं सहकारेडियो पर अभी आप सुन नहें थे सुमित सप्रा की ये कविता, जो की सोशल मीडिया पर तेजी से वाईरल हो रही है तो आज विचारों का सफर यही तक, इस चंकला के एगले कार्क्यम के साथ आप से फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिये विदा मुझे यानी पवन को, नमस्कार आप सुन रहे थे सहकार रेडियो पर विचार यात्रा हमसे लगातार जुड़े रहने के लिए हमारा फेस्बूक पेज लाइक करे सहकार रेडियो के कार्यक्रम सीधे आपने वाट्सअप अकाउंट पर पाने के लिए हमारे वाट्सअप अकाउंट नमबर 9617226783 पर आपना नाम और संक्षिप पता लिख कर भेजे तो सुनते रहिए सहकार रेडियो